आप में से जो लोग है, ठीक है, जो जो लोग कुमारिल भट्ट को नहीं जानते हैं कुमारिल भट्ट के बारे में, वो लोग सारे सारे पहले एक बार जहाँ पे भी बैठे हो आप लोग बोल देना सॉरी कुमारिल भट्ट। ढंग से अभी तो बोलोगे जो बोलोगे, शाम को सोते समय वापस बोलना सॉरी कुमारिल भट्ट, ठीक है, क्योंकि कुमारिल भट्ट है जिसी कारण से आप लोगों के नाम विजयश्री, प्राची, रोशन, सुरेंद्र, शैलेंद्र, निशा, ये सारे सारे है, वरना ये नाम यहाँ पे नहीं आते मेरे सामने लैपटॉप पे, वरना आप लोगों के नाम होते अब तो वाचूर, यूचीर, यांगचीर, फूचीर, पता नहीं क्या क्या ना, नाम होते हैं आपके, ठीक है। तो इसके पीछे से तो वर्तमान के अंदर इंडिया के अंदर सनातन धर्म एग्जिस्ट करता है, इसके पीछे एक बहुत, देखो बहुत सारे कारण होते हैं, उसमें से एक कारण है कुमारिल भट्ट। वो तो कहते हैं उस जमाने में सब है ना, वो बौद्ध धर्म की शिक्षाएं बहुत स्पीड से फै-, मतलब बौद्ध धर्म की नहीं, बौद्ध धर्म स्पीड से फैल रहा था, और उसके पीछे हालांकि कोई भी धर्म फैलता है तो कोई भी तकलीफ नहीं है, लेकिन वो उस जमाने के अंदर बौद्ध जो बौद्ध भिक्षु जो थे उनका मतलब घमंड सातवें आसमान पे चढ़ गया था, ठीक है। तो वो कुछ लोगों ने बिल्कुल एक ग्रुप बनाया और ग्रुप बना के कहा, एक नहीं होता है अपनी शिक्षाएं किसी के ऊपर थोपना, ठीक है, जैसे वर्तमान में अफगानिस्तान के अंदर तालिबान अपनी शिक्षाएं थोप रहा है कि कोई भी महिला यदि बिना सब है ना बुरके के दिख रही है तो उसको वहीं पे मार रहे हैं, और, और सब महिलाओं को कार्य करना ही नहीं चाहिए, इसलिए सारे सारे महिलाओं ने अपने जितने भी बिजनेस थे बंद कर दिए और सारे कोई जॉब वॉब पे गई भी नहीं। कल आप लोगों ने पढ़ा होगा न्यू-, न्यूज़ पेपर के अंदर कोई भी महिला ऑफिस गई नहीं, क्योंकि साफ है कि महिला कोई कार्य करेगी भी नहीं। तो खैर बौद्ध धर्म बहुत ही शा-, शांतिप्रिय धर्म है, लेकिन उस जमाने में कुछ एक ऐसे लोग हो गए थे, उन्होंने कहा था कि नहीं हम तो शास्त्रार्थ के अंदर लोगों को पराजित करेंगे, पराजित होने वाले व्यक्ति को कहेंगे तू और तेरे सारे अनुयायी हमारे जो है ना उसको धर्म को मान। तो अब सब लोगों ने कहा ये तो गलत बात है यार। तो कहते हैं वो इस प्रकार से कर रहे थे। तो कहते हैं कुमारिल बहुत छोटे थे तब कुमारिल देखते थे, उस जमाने में कुमारिल को ऐसा लगता था दुनिया बहुत रंग रंगीली है, मतलब खूब सारे धर्म थे, खूब सारे संप्रदाय थे, खूब सारे दर्शन थे, ठीक है, अलग अलग आश्रम थे, प्रत्येक आश्रम के एक अलग जो है वो सब ड्रेस होती थी। तो वो कुमारिल देखते थे इधर उधर, तब वो देखते थे कहीं पर साहब जो है वो नीली ड्रेस पहन के लोग जा रहे हैं, कहीं पे पीली ड्रेस पहन के लोग जा रहे हैं, कहीं पे सफेद वस्त्र पहने हुए साधु घूम रहे हैं, तो अलग अलग प्रकार के रंग थे। तो वो कुमारिल को बहुत अच्छा लगता था। लेकिन कुमारिल जैसे जैसे बड़े हुए तब देखा कुमारिल ने कि ये जो इतने सारे रंग रंगीले वस्त्र थे वो कम होते जा रहे हैं, मतलब ये संप्रदाय कम होते जा रहे हैं और केवल एक ही जो है वो संप्रदाय वो बढ़ता जा रहा है, वो है बौद्ध धर्म। तब कुमारिल एक दिन, मतलब एक दिन अपने पापा से पूछते हैं कि पापा ऐसा कैसे? तब उनके पापा कहते हैं क्या करें बेटा, ये कुछ एक बहुत भिक्षु है, ठीक है, कुछ एक है लिमिटेड, ये एक्चुअली डिबेट के लिए लोगों को बुलाते हैं और डिबेट के लिए लोगों को बुलाने के बाद में जो है वो उनको कहते हैं, पहले उनको पराजित करते हैं और पराजित करने के बाद में कहते हैं कि तुम भी अब जो है वो हमारी तरफ आ जाओ, तो फोर्सफुली करवा रहे हैं ये। तो कहते कुछ ही मतलब काफी, तो कहते हैं अच्छा ऐसा है क्या? तो फिर कुमारिल ने कहा ये डिबेट करना इतना मुश्किल होता है क्या? तो कहा हाँ बेटा बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। तो फिर कुमारिल ने कहा मैं ऐसा नहीं, नहीं होने दूंगा। और उसके बाद में कुमारिल निकलते हैं अपने एक मतलब अलग प्रकार के मिशन के ऊपर तो वो कुमारिल जाते हैं और तो वो कुमारिल जाके सबसे पहले भारतीय दर्शन का संपूर्ण ज्ञान ज्ञान प्राप्त करते हैं। और जब संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करते हैं तो उसके बाद उनको सबसे अच्छा लगा पूर्व मीमांसा। ये अपन बाद में पढ़ेंगे, जब अपन पढ़ेंगे गुप्त काल तो उनको सबसे अच्छा लगा पूर्व मीमांसा। इन्होंने कहा पूर्व मीमांसा अच्छा है तो ये इससे प्रभावित हो जाते हैं। अब सब इससे प्रभावित होते हैं तो इससे प्रभावित होने के बाद फिर ये कहते हैं नहीं, फिर भी ऐसा तो कुछ कारण है जिस कारण से बहुत भिक्षु जीतते हैं। तो फिर वो एक, वो सब एक है ना डिसीज़न लेते हैं उस डिसीज़न के तहत वो किसी बौद्ध भिक्षु के पास में जाते हैं और वो बौद्ध भिक्षु उस जमाने का प्रसिद्ध भिक्षु, सब भिक्षु था। सब उसने भी पता किया सबसे अच्छे आचार्य कौन है तो वो कहते हैं, सब उनके पास में जाते हैं, कहते हैं यही सबसे अच्छे आचार्य उनके पास में जाकर कहते हैं कि प्रभु लहना, वो जो गुरुजी मुझे भी आपसे शिक्षा प्राप्त करनी है। तो सब उन्होंने उन गुरुजी से हिसाब से शिक्षा प्राप्त की और वो पूरी शिक्षा प्राप्त करने के बाद में फिर वहाँ से निकलते हैं। अब उनका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पे था और वो एकदम से वहाँ से बाहर निकलते हैं और बाहर जाके अपने वस्त्र चेंज करते हैं। उस जमाने के अंदर हर दर्शन, हर संप्रदाय के अपनी खुद की एक वो जो आपके खुद के कपड़े, अपनी खुद की वो सब तिलक प्रथार वगैरह सब कुछ होती थी। तो वो वापस जो है वो सब है ना मीमांसक बन जाते हैं और मीमांसक होने के बाद में पास ही के किसी आश्रम में जाते हैं, आश्रम में जाके कहते हैं, वहाँ पे जितने भी बौद्ध भिक्षु बैठे हुए थे उनको सबको, और कहते हैं क्या हो मैं तुम लोगों को सबको डिबेट के लिए चैलेंज करता हूँ। तो वो बौद्ध भिक्षु हंसने लग जाते हैं क्योंकि काफ़ी लंबे समय बाद में ऐसा हुआ था, वरना बौद्ध भिक्षु लोगों को पकड़ पकड़ के कहते थे कि है ना तुम लोग आओ डिबेट के लिए। आज पहली बार कोई एक व्यक्ति आया है जो कह रहा है मैं तुम लोगों को डिबेट के लिए चैलेंज कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा अच्छा तू और हमें डिबेट के लिए, तेरे को हराने के लिए तो हमारे ये छोटू ही बहुत है। मतलब एक किसी छोटे से बौद्ध भिक्षु को आगे किया। तब वो कुमारिल ने कहा देखो मेरा काम बहुत बड़ा है और मेरे पास समय नहीं है, इसलिए मैं यदि एक एक से यदि डिबेट करूँगा तो देखो इतना मेरे पास टाइम नहीं, इसलिए मैं तुम लोगों को सबको साथ में चैलेंज करता हूँ। तो कहते सबको साथ में चैलेंज किया और साहब कुमारिल भट्ट ने कुछ ही देर के अंदर उनको पराजित कर दिया था। और पराजित करने के बाद में कुमारिल वहाँ से खड़े हुए और कुमारिल ने हाथ जोड़कर कहा कि आप में से जो भी बौद्ध धर्म में ऐसा विश्वास करते हैं वो तो बौद्ध धर्म में विश्वास करो मूल रूप से, बाकी जो जो जिस जिस संप्रदाय से आए थे वो चाहो तो आप लोग उस संप्रदाय में जाओ, ठीक है, बाकी बस यही है मेरी तरफ़ से और कुछ भी नहीं। उसके बाद में कुमारिल एक आश्रम से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से पांचवें, दसवें और पूरे नॉर्थ इंडिया के अंदर कुमारिल भट्ट का नाम हो गया। तो कुमारिल भट्ट ने सबको ही पराजित कर दिया था। तो कहते हैं एक समय था, अब सब उसके बाद में कुमारिल भट्ट जो है वो अलग अलग राज्यों में जाते थे और उस जमाने के अंदर राजा अलग अलग धर्मों को संरक्षण प्रदान करते थे। तब वो कुमारिल कहते थे कि आपने किसी एक धर्म को संरक्षण प्रदान किया हुआ है, ये गलत बात है, आपको एक्चुअली सभी धर्मों को संरक्षण प्रदान करना चाहिए। तब राजा कहता है लेकिन मेरे डिबेटर्स जो है वो ऐसा मानते हैं कि वो मतलब मतलब साहब कभी पराजित होते नहीं है। तब वो जो है ना कुमारिल कहते थे बुलाया जाए उनको, तो कहते उनको बुलाते थे, कुमारिल उनसे डिबेट करते थे, डिबेट करने के बाद उनको पराजित कर देते थे और पराजित करने के बाद में कहते बस हो गई तसल्ली। अब वो सब राजा से कहते सभी धर्मों को समान रूप से संरक्षण दिया जाना चाहिए, ये एक राजा का उत्तरदायित्व होता है। उसके बाद में कुमारिल आगे से आगे बढ़ते हैं तो कहते एक समय तो ऐसा आ गया था अच्छे अच्छे राजा, अच्छे अच्छे आश्रम, अच्छे अच्छे भिक्षु कुमारिल के नाम से कांपते थे कि मतलब कुमारिल आया मतलब घनघोर बेइज्जती, आएगा डिबेट के लिए चैलेंज करेगा, हराएगा, फिर कुछ न कुछ भाषण देगा और फिर चला जाएगा।
तो फिर जैसे ही कुमारिल, जैसे ये कोई राज्य है, इसके राज्य की सीमाओं में प्रवेश करते थे तो और सब राजा को जैसे ही पता लगता था कुमारिल हमारे राज्य की सीमाओं में आ गए, तब राजा वहाँ से कुमारिल के पास में मैसेज भिजवाता था कि हमने सुना है सर कि आप हमारी सीमाओं में आ गए तो बिल्कुल आपका हार्दिक स्वागत है। बाकी रही बात वो डिबेट वाली, वो आवश्यकता नहीं है। मैंने किसी को भी संरक्षण दिया हुआ नहीं और मैं मानता हूँ कि आपको कौन पराजित कर सकता है। बाकी आप आओ, मेरे अतिथि बनकर रहो। तब कुमारिल वहाँ से वापस मुड़ जाते थे। कहते, मेरे पास इतना समय नहीं है अभी, मैं मैं मतलब किसी का आतिथ्य स्वीकार करूँ, इसलिए सॉरी। तो कहते कुमारिल भट्ट ने अपने जमाने के अंदर जितने भी लोग थे उनको सबको पराजित किया था और सबको पराजित करके ब्राह्मण धर्म या फिर सनातन धर्म की पुनर्स्थापना की थी। वरना कुमारिल नहीं होते तो आप लोग ये जो ना, नाम लिख रहे हो ना, ये नहीं होते, आपके नाम पता नहीं कुछ अजीब से ही होते, ठीक है। तो ये थे कुमारिल का योगदान। तो वो तो कहते हैं कुमारिल ने उसके बाद में कुमारिल के भय से जो टिपिकल बौद्ध भिक्षु थे उनको ऐसा लगता था कहीं अपनी बेइज्जती नहीं हो जाए, आप मतलब अपने अपने आप को बहुत बड़ा आचार्य मानते हैं और फिर कुमारिल आएँगे, कुमारिल आके अपने को चैलेंज करेंगे, फिर अपन हारेंगे, हारेंगे तो बेइज्जती होगी। तो कहते हैं कुमारिल के भय से जो है वो बहुत भिक्षु उस जमाने में, ठीक है, बहुत जनता नहीं, बहुत भिक्षु वो है ना बिल्कुल डेंस फॉरेस्ट में भाग गई थी, जैसे अरुणाचल प्रदेश वाले इलाके वगैरह, या फिर कुछ लोग जो है वो सब कश्मीर चले गए थे, लेह और लद्दाख, और वहाँ पे ऊँची ऊँची पहाड़ियों के ऊपर मोनेस्ट्री बना के बैठ गए थे। तो वो कुमारिल ने वहाँ की भी यात्राएँ की और वो कुमारिल वहाँ की यात्रा करके अच्छा मोनेस्ट्री है, मतलब बहुत भिक्षु है। तब वो पूछते कुमारिल कितने के ऊपर, कि सब तीन है। तब वो कुमारिल वैसे बहुत भले थे, कुमारिल ने कहा इतने तो होने चाहिए यार, लिमिटेड, ऐसा भी नहीं है बिल्कुल सभी बौद्ध भिक्षुओं को पराजित कर दिया जाए, ठीक नहीं रहता, सारे धर्म होने चाहिए एक देश के अंदर। तो ऐसे करके कुमारिल ने एक लंबी यात्रा की, सबको पराजित किया और फिर वापस जो है वो ब्राह्मण धर्म की सब है पुनर्स्थापना की। हालाँकि वैसे स्थापित ही था, लेकिन ऐसा लगता था कि सब हार रहे हैं। तो ऐसे में कुमारिल एक दिन वो मतलब एक किसी है ना राज्य की सीमा के अंदर प्रवेश करते हैं, तो वो वहाँ का राजा कहता है कुमारिल को कि मैं आपका चैलेंज स्वीकार करता हूँ। तब कुमारिल कहते हैं अच्छा यार मुझे लगता था अपना काम हो गया पूरा, लेकिन काम हुआ नहीं है। तो वो कुमारिल आगे बढ़ते हैं, उस राजा के पास में जाते हैं और कहते हैं हाँ कौन है आपकी तरफ से डिबेट करने वाला? तो फिर क्या कल सुबह डिबेट करते हैं। तो कुमारिल ने कहा ठीक है। कुमारिल वहाँ रुके और कुमारिल जैसे सुबह दरबार के अंदर गए तो कहते हैं कुमारिल हक्के बक्के हो गए। कुमारिल पहली बार जीवन के अंदर कांपे थे कि कुमारिल वो जो राजा की तरफ से आज डिबेट करने के लिए जो आए थे वो कुमारिल भट्ट के गुरु थे। तो वो कुमारिल भट्ट उनके पास में जाते हैं और उनके चरण स्पर्श करते हैं। तब वो गुरु कहते हैं देख भाई बहुत हो गया, नहीं करना है। तो वो कहते हैं कि तो, तो वो सब पीछे हटते हैं और कहते हैं कि सर वो एक्चुअली मेरा कोई अलग इंटेंशन था इसलिए। तो वो गुरु कहते हैं तूने है ना मुझे है ना तूने मेरे साथ विश्वासघात किया है, तूने झूठ बोलकर मुझसे शिक्षा प्राप्त की है। कुमारिल कहते हैं वो तो बात सही है आपकी, पर एक्चुअली <clears throat> मैं आपसे माफी चाहता हूँ। तो नहीं बस माफी नहीं, अपना कार्य कर जा बैठ। तो कहते हैं कि उसके बाद में उनके बीच में डिबेट होती है, उनके बीच में डिबेट होती है। तो कहते हैं पहली बार डिबेट इतनी लंबी चली जिसकी हद नहीं थी। पहली बार ऐसी स्थिति आई कि लास्ट में साहब किसी ने कहा कि एक ब्रेक हो जाए, जैसे आप लोग हर दो ही घंटे बाद में कहते हो सर एक तो ब्रेक हो जाए, थोड़ा घूम के आते हैं, चाय वाय पी के आते हैं। तो वो लोगों ने कहा एक ब्रेक हो जाए।
तो वो उन्होंने कहा ठीक है ब्रेक करते हैं। तो कहते हैं साहब बीच में ब्रेक लिया गया और ब्रेक लेने के बाद में जाते हैं वो, और वो जाते हैं तो उसके बाद में वो खड़े होते हैं, तब वो वापस कुमारिल भट्ट अपने गुरु के पास में जाते हैं। अब देखो कुमारिल भट्ट ने गलती तो की थी, क्योंकि सब कुमारिल है ना, कुमारिल भट्ट ने अपने गुरु के साथ धोखा किया था, तो ध्यान से सुनना, गुरु के साथ धोखा करना बहुत गलत होता है, ठीक है, हाँ सही आप समझ रहे हो एकदम। तो वो कुमारिल के मतलब उनके पास में जाते हैं, कहते हैं सर सॉरी प्लीज, मेरा एक्चुअली इंटेंशन दूसरा था मेरा। तो वो कुमारिल भट्ट के गुरु जी कहते हैं कि तूने एक गलती तब की थी जब तूने मेरे साथ सब है ना, है ना, जब तूने है ना मुझसे झूठ बोला, आज तू एक गलती वापस कर रहा है। तब कुमारिल कहते हैं क्या कि यदि मतलब तू है ना अपने गुरु का नाम अमर रखना, ठीक है, यदि तू हार गया ना तो वो लोग कहेंगे कि तेरे को सिखाने वाला गुरु कोई न कोई गलत था, इसलिए यदि तेरी हार के अंदर मेरी ही हार है, वरना अपने गुरु के नाम को रोशन करना और जा। तब कुमारिल कहते हैं भावुक हो जाते हैं, कुमारिल की आंखों में आंसू आ जाते हैं और कुमारिल को समझ में नहीं आ रहा था बोले क्या। तब कुमारिल के गुरुजी बोलते हैं कि मुझे पता है कि तू जानबूझकर डिबेट को लंबा खींच रहा है, वरना तू चाहे तो तू मतलब मुझे पराजित कर सकता है, कर सकता था इतनी देर तक भी, लेकिन तू जानबूझकर मेरी केवल रेस्पेक्ट रखने के लिए ऐसा कर रहा है, अब ऐसा मत कर। तब कुमारिल कहते हैं ठीक है। अब वापस उसके बाद जाते हैं, वापस डिबेट स्टार्ट होती है, थोड़ी देर के अंदर ही कुमारिल अपने गुरुजी को पराजित कर देते हैं। तो वो गुरुजी खड़े होते हैं और कहते हैं हाँ बोल मुझे करना क्या है। तब कुमारिल कहते हैं मुझमें इतनी हिम्मत नहीं कि मैं आपको कुछ कहूं, आप आप मेरे बारे में बताओ। तो फिर उनके गुरुजी तपस्या करने चले गए थे। तो कहते हैं कुमारिल उसके बाद वापस आते हैं, कुछ और डिबेट्स में हिस्सा लेते हैं और फाइनली कुमारिल, तब तक कुमारिल के अनुयायियों की संख्या जो है वो लाखों में हो गई थी। तो वो कुमारिल के सब एकदम फॉलोअर्स आते हैं, कुमारिल कहते हैं कि हाँ भाई बता क्या लहन हो गया अपना काम? तब उन्होंने कहा हाँ हो गया। तब फिर कुमारिल कहते हैं चलो ठीक है। उसके बाद हालांकि वो जो कुमारिल भट्ट ने भी आत्मदाह किया था, कुमारिल भट्ट ने कहा कि मैंने ये कार्य करते समय गलती की है, मैंने मेरे गुरु के साथ धोखा किया है, इसलिए अब मैं तिल तिल कर मरूंगा। तो कहते हैं भूसी का एक ढेर ढेर लगाया था बहुत बड़ा, उसके अंदर मिट्टी डाली गई थी और फिर उन्होंने कुछ कर्मकांड किए और कर्मकांड करने के बाद में गुरुजी ने कहा, उन्होंने कुमारिल ने कहा, हालांकि कुमारिल के घर वाले शिष्य सब रोकते हैं प्लीज आप ऐसा मत करो, तब कुमारिल कहते हैं देखो हर गलती कीमत मांगती है, हालांकि मेरा उस समय उद्देश्य कुछ और था, पर उस उद्देश्य की प्राप्ति के दौरान मैंने ये बहुत बड़ी गलती की है, इसलिए इसकी सजा तो मुझे मिलेगी ही मिलेगी। और उसके बाद में कुमारिल जाके उसके ऊपर बैठ गए थे, है ना, सब वो जो था ना भूसा, तो उस भूसे के अंदर धीरे धीरे आग लगी और धीरे धीरे कुमारिल भट्ट की मृत्यु हो गई थी। चलो तो एक बार बोलना।